Good morning to all. In this video today, we start exercise 10.4 of class 9th. Uh, the chapter name is Circles. 10.1, 10.2 और 10.3 हम लोग प्रीवियसली फिनिश कर चुके हैं, ठीक है। तो 10.4 वो हम डायरेक्टली क्वेश्चन नंबर 1 से स्टार्ट कर रहे हैं क्योंकि बेसिक इसके हम लोग ऑलरेडी कर चुके हैं। इसके अंदर क्वेश्चन ये है कि two circles of radii 5 centimetre and 3 centimetre intersect at 2 points. ये दो सर्कल्स हैं हमारे, ठीक है, जिनकी जो रेडियाई, रेडियस है ना वो इंटरसेक्ट कर रही है दो पॉइंट पे, एक तो ये रहा और एक ये रहा, ठीक है। And the distance between their centres is 4 centimetre. इन दोनों के बीच की डिस्टेंस कितनी है? 4 centimetre. Find the length of the common chord. Common chord ये वाली है जिसको हम नाम देंगे पी क्यू, हमको इसकी लेंथ निकालनी है, ठीक है। और ये हमारा हो गया एक क्वाड्रिलेटरल और दो ट्राइंगल्स, 5 सेंटीमीटर और 3 सेंटीमीटर, ये इसकी रेडियस है, है ना। अब देखो निकालना हमको क्या है, पी क्यू। कैसे निकालेंगे हम? हमको ये पता है कि line joining the centres of two circles is perpendicular bisector of common chord, कि जो उसके सेंटर को ज्वाइन करती है वो उसके परपेंडिकुलर, सॉरी कॉमन कॉर्ड की परपेंडिकुलर बाइसेक्टर होती है, ठीक है। इसका मतलब इसको दो इक्वल पार्ट में डिवाइड कर रहा है। तो सबसे पहले हम लोग लेंगे in triangle P T Q O one O two, ये टी है, ठीक है। पी टी क्यू हम लगाएँगे पाइथागोरस, 5 का square P T one, P T का square minus four minus x. अभी एक्स कैसा आया कि हमने इस पी टी और टी क्यू बराबर है हमारे पास, पी टी और टी क्यू, क्योंकि इसको इक्वल पार्ट में डिवाइड कर रही है। यहाँ पे देखो P T equal to T Q, दोनों एंगल बराबर है, तो हमने ओ वन टी को एक्स मान लिया, तो ओ टू टी कितना आया, फोर माइनस एक्स, ये रहा O one T four minus x, ठीक है। इसको यहाँ पुट करा, इसको ओपन किया, ये अंदर की हो जाएगा प्लस का, और in triangle P T O two, O two P square equals to P T two plus O two T square. Same चीज़ हमने यहाँ पे अप्लाई करी, दैट इज पाइथागोरस थ्योरम। तो क्या हो गया ये nine minus four minus x square. अब इन दोनों को ना हम लोग इक्वेट करेंगे, इक्वेटिंग 1 एंड 2, तो we have this equals to this, ये हम लगाएंगे ए माइनस बी का होल स्क्वायर, ठीक है। तो कैसे होगा ये Nine minus sixteen plus x square minus eight x. इसको सॉल्व किया तो हमारे पास एट एक्स कितना आ गया, थर्टी टू के इक्वल, एक्स आ गया फोर, ठीक है, उसके बाद फोर सेंटीमीटर। ये हो गया हमारा। अब हमें निकालना क्या है, हमें निकालना है पी टी। तो पी टी कैसा आएगा, O one P two equals to ये हो गया फाइव का स्क्वायर प्लस फोर का स्क्वायर, तो पी टी का स्क्वायर कैसा आ जाएगा, five square minus four square, twenty five minus sixteen, nine centimetre, ठीक है। P T is equals to root nine, three centimetre. अब सब बराबर है तो two P T that is two into three, six centimetre. ये हमारा फाइनल आंसर है, ठीक है। वैसे मैंने इसको पीडीएफ में भी दिया है आपको, आप नोट कर लेना इसको। इस तरह के क्वेश्चन लगने के चांसेस कम ही होते हैं, ठीक है। शॉर्ट तरीका भी है इसका, वो हम क्लास में करेंगे, बट यहाँ पे हमने इसको बहुत ही पूरे एक्सप्लेनेशन वाले तरीके से किया है। फाइन, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो इसका। नेक्स्ट हम लोग सॉल्व करेंगे क्वेश्चन थर्ड कि if two equal chords of a circle intersect within the circle, अगर वो सर्कल के अंदर ही इंटरसेक्ट कर रहे हैं, then prove that the line joining the point of intersection at the centre makes equal angle within the chords, ठीक है। ये हमको प्रूव करना है। तो सबसे पहले हम लोग इसका डायग्राम बनाते हैं कि ये क्या कह रहा है। ये सर्कल है हमारा, ये इसके दो कॉर्ड है जो कि विद इन द सर्कल ही इंटरसेक्ट कर रही है, ठीक है। इसको हमने दिया सी बी ए डी, ये हमारा सेंटर है। तो ये हमारा कुछ क्वाड्रिलेटरल टाइप्स बन रहा है, जैसे कि ये है नाइनटी नाइनटी एंड ये कुछ है एक्स वाई एंड ओ, ठीक है। तो हमको प्रूव करना है कि angle line joining the point of intersection, जो भी पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन को लाइन ज्वाइन करेगी, intersection to the centre makes equal angle with, with the chord, कि वो तो कॉर्ड के साथ इक्वल एंगल बनाएगी, ठीक है। तो अब हम लोग कैसे स्टार्ट करेंगे, सबसे पहले तो हमने एक ये परपेंडिकुलर बाइसेक्टर खींचा है, then O X equal to O Y, क्योंकि इक्वल कॉर्ड है, नहीं सॉरी, जो इक्वल कॉर्ड होती है ना वो सेंटर से इक्वल डिस्टेंस पे होती है, दैट्स वाई मैंने यहाँ पे O X equal to O Y लिया है, ठीक है। O T equals to O T, ये तो कॉमन है, and O X T is equals to O Y T, each ninety degree है ये हमारा, फाइन। फिर हमने लिया है, ये हो गई तीन चीज़ें हो गई हमारे पास। तो भाई हमारा जो ट्रायंगल ओ एक्स टी है ये सिमिलर हो गया ट्राइंगल ओ वाई टी के, ठीक है। तो O T X equals to O T Y, ये हो गया सी पी सी टी से, ठीक है। तो अगर हमने इस इन दोनों को कॉन्ग्रुएंस प्रूव कर दिया और इसको हमने सी पी सी टी से प्रूव कर दिया तो हमारा तरीका बिल्कुल सही है, क्योंकि हमको ये पता है कि जो उसने क्वेश्चन में पूछा हम ये लाइन लिख देंगे। मैं आपको लिख के नहीं दिखा रही हूँ, सिर्फ बोल रही हूँ कि the thus the lining sorry thus the line joining the point of intersection of two equal chords of a circle to the centre makes equal angle within the chords, ठीक है। फोर्थ क्वेश्चन देखो उसका, if if a line intersect two concentric circles, concentric वो होते हैं जो एक ही सेंटर से ड्रॉ होते हैं, जैसे कि ये है इसका ओ एंड ये है इसका एक और सेंटर, ठीक है। तो ये बोल रहा है कि with same centre A B C proof करना है मुझे कि ए बी और सी डी इक्वल है। एक लाइन जा रही है, लाइन है ए बी सी डी, मुझे ये प्रूफ करना है कि जो हमारा ए बी होगा वही हमारा सी डी होगा, ठीक है। ए बी और सी डी ये हमको प्रूफ करना है। हम यहाँ से एक वो खींचते हैं और यहाँ बनाते हैं इसका परपेंडिकुलर, यानी कि 180 डिग्री और 90 डिग्री भी है, ठीक है। अब देखो, मान लो कि ये एक्स है, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर इसका एक्स है, ठीक है। तो क्या हुआ, प्रूफ में हमें ये चाहिए कि जैसे कि हमको पता है कि भाई जो बी सी है, है ना, वो कॉर्ड है स्मॉलर सर्कल की, सही है, और बड़े सर्कल की पूरी क्या है और उसके ऊपर ये परपेंडिकुलर है, तो क्या हो जाएगा कि भाई X B equal to X C, क्योंकि हमने भी ऊपर वाले क्वेश्चन में देखा था कि जो 90 डिग्री होता है ना उसको वो कॉर्ड बाइसेक्ट करती है, तो बाइसेक्ट करेगी मतलब दो इक्वल पार्ट में डिवाइड कर रही है, तो B X equal to X C, ये तो हमको पता है। और ऐसे ही अगर हमको बड़े वाले सर्कल की कॉर्ड देखनी हो तो ए एक्स और एक्स डी या एक्स ए जो भी, वो भी सिमिलर है हमारा। अब हम इन दोनों को आपस में माइनस करेंगे क्योंकि भैया ये और ये उस पर ओवरलैप कर रहा है, हमको बीच का पार्ट चाहिए तो हम दोनों का करेंगे सब्ट्रैक्ट करेंगे। तो इक्वेशन वन नाम दे दो उसको और उसको equation two, now subtract second to one. तो क्या होगा, कैसे सब्ट्रैक्ट करोगे, देखो इस पार्ट को इस पार्ट से और इस पार्ट को इस पार्ट से, तो A X minus X B equal to X C minus X D, तो यहाँ से एक्स और एक्स कट जाता है तो ए बी और ये कट जाता है तो सी डी बचता है, ठीक है। ऐसे भी कर सकते हैं इसको। और नॉर्मल अगर आप एक्स मान के ना करो, इसको एक्स ना मानो, तो आप ऐसे भी कर सकते हो कि आपने इस पूरे को ले लिया यहाँ से यहाँ तक, ठीक है, ए बी और बी सी, फिर यहाँ से ले लिया सी डी और बी सी, फिर दोनों को माइनस करोगे तो बी सी और बी सी माइनस हो जाएगा और क्या बचेगा आपके पास, सिर्फ जो भी आपको पूछा है रिक्वायर्ड है, ए बी और सी डी, ठीक है। अब हम करेंगे इसका लास्ट एक सिक्स क्वेश्चन, ठीक है, उसके बाद हमारी टेन पॉइंट फोर फिनिश हो जाएगी।
क्वेश्चन सिक्स है हमारा, a circular park of radius 20 metre is situated in a colony. ठीक है, three boys Ankur, Syed and David are sitting at equal distances on its boundary, each having a toy telephone in his hands to talk each other, जैसे वॉकी टॉकी नहीं होता। तो find the length of the string of each phone, कि कितनी होगी उसकी स्ट्रिंग की लेंथ। ऑब्वियसली बात है कि वो सर्कुलर पार्क में बैठे हैं, ठीक है, तो ये हो गया हमारा पार्क, इसकी हमारे पास जो रेडियस है वो कितनी है, 20 मीटर। उसके बाद क्वेश्चन ये कह रहा है कि तीन बॉय हैं वो इक्वल डिस्टेंस पे बैठे हैं ऑन इट्स बाउंड्री, अंकुर, सैयद और डेविड, हमने इनिशियल्स ले लिए हैं इसके। नेक्स्ट uh, इज, ये हमारी रेडियस है, इसको हम यहाँ तक लेके आते हैं, है ना, ए ओ बी नाम दे देते हैं इसको क्योंकि डी ऑलरेडी है हमारे पास। ये यहाँ से यहाँ तक भी इसकी रेडियस ही है, 20 होगा ये भी। फिर हमारे पास एक ये बच रहा है, है ना, ट्रायंगल कंप्लीट करने के लिए, और ये उसका परपेंडिकुलर, ठीक है। सबसे पहले तो मीडियन इक्विलेटरल है ये, क्योंकि ये तीनों सेम डिस्टेंस पे बैठे हैं तो उनकी डिस्टेंस सेम है आपस की, तो ये किस तरह का ट्रायंगल हुआ, इक्विलेटरल। सेकेंड चीज जो उसका मीडियन होता है इक्विलेटरल का, triangle passes through the circumferences of circle, also centroid and circumference of equilateral coincide, सब अंदर ही है इसके। Now we know कि सेंट्रॉइड जो होता है वो उसको डिवाइड करता है रेशो टू रेशो वन में, तो ए ओ और ओ बी ये हमारा होता है टू रेशो वन, ए ओ और ओ बी, ठीक है। तो इससे हमारा जब हम लोग ए ओ तो है हमारे पास 20 upon O B equals to two upon one, cross multiply करेंगे इसको, तो ओ बी इंटू टू और दिस वन जा this equals to O B equals to, मतलब कुल मिला के it's twenty upon two it's ten, तो ये कितना आ गया हमारे पास 10 centimetre. Now in triangle S O B, S B का स्क्वायर, एस ओ का स्क्वायर प्लस ओ बी का स्क्वायर, ठीक है। देन 20 का स्क्वायर माइनस 10 का square, 400 minus 100 equals to 300, तो S D equals to two S B, ये तो हमको पता है इसकी डबल है, है ना। अब क्या होगा, एस बी है हमारे पास, अभी हमने निकाला, रूट में आएगा एक्चुअली ये, क्योंकि स्क्वायर हटेगा। अगर ये रूट में आएगा तो टू एस बी यहाँ जाएगा तो कितना हो जाएगा, टू रूट थ्री हंड्रेड, तो रूट थ्री हंड्रेड का फैक्टर करके देख लो, ये होता है भाई ten into three into three, Sorry ten into ten into three, ten का फैक्टर है हमारे पास, टेन बाहर आ जाएगा तो ये हो जाएगा ट्वेंटी रूट थ्री मीटर। ठीक है, ये हमारा हुआ सिक्स क्वेश्चन, है ना। अ, हमने लगाया था इस एस ओ बी के अंदर, it's simple सा एस ओ बी, इसमें लगाया था हमने हमारी पाइथागोरस, ठीक है, जिसमें हमने ये एस बी निकाला था, हमारे पास ये था और ये था, ठीक है। और जब हमने ये निकाल लिया तो उसकी डबल कर ली, भाई ये जितनी आई तो ये डबल तो बैठा है, जितना ये बैठा है उतना ये बैठा है, उतना ही ये बैठा है, ठीक है। तो हमें कंक्लूजन मिल गया इसका। टेन पॉइंट फोर हमने ख़त्म कर लिए। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग स्टार्ट करेंगे टेन पॉइंट फाइव, उसके बाद हमारा टेन चैप्टर ख़त्म हो जाएगा। नेक्स्ट में हम एट, अ, स्टार्ट करेंगे एट चैप्टर, और एट चैप्टर हमारा लास्ट चैप्टर है हमारे टर्म वन का, क्योंकि उससे पहले वाले चैप्टर्स हम ख़त्म कर चुके हैं। और रही बात कंस्ट्रक्शन की, तो हम क्लास में कर पाएंगे, है ना, उसके लिए कोई ऑप्शन नहीं है हमारे पास। बस उसके बाद हम लोग प्रैक्टिस करेंगे, क्योंकि टर्म टू भी हम लोग ख़त्म कर चुके हैं, ठीक है। Thank you, have a good day.